नमस्कार साथियों, मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने channel wifistudywithnandini में, जहाँ मैं फिर से हाजिर हूँ आप सबके बीच में 12 मार्च के करंट अफेयर को लेकर। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपने सुबह के सुविचार के साथ में अपनी ये क्लास। आज का विचार, न कभी भागें न कभी रुकें, बस हमेशा चलते रहें। न कभी भागें किस चीज से, अपनी मुश्किलों से, अपनी दिक्कतों से, और न ही कभी रुके उन दिक्कतों के आगे, बल्कि हमेशा रास्ता ढूंढते रहें और आगे बढ़ते रहने के लिए, अपना विकास करने के लिए प्रयासरत रहिए। तो इसी उत्साह के साथ, इसी जोश के साथ मैं स्टार्ट करती हूँ अपनी क्लास आज के करंट अफेयर की। सबसे पहले हम बात करेंगे साइबर सेंसरशिप के बारे में। किसकी बात करेंगे हम? साइबर सेंसरशिप के बारे में बात करेंगे, जो हर साल 12 मार्च को मनाया जाता है और इस बार भी 12 मार्च, मार्च को मनाया जाएगा साइबर सेंसरशिप के खिलाफ विश्व दिवस। ठीक है, और इसको मनाने वाला एनजीओ कौन है? तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और एमनेस्टी इंटरनेशनल के अनुरोध पर इस दिन को मनाया जाता है और पहली बार 12 मार्च 2008 को इस डे को मनाया गया था, साइबर सेंसरशिप के खिलाफ विश्व दिवस को। और इस दिन नेटिजन पुरस्कार दिए जाते हैं और साथ में ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना जो हुई थी आ, सीरिया के संदर्भ में, यानी सीरिया में 22 पत्रकारों और लगभग 18 इंटरनेट यूजर्स को जेल में डाल दिया गया था, जेल की उनको सजा सुनाई गई थी। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है ये घटना और इसी घटना के बाद में 12 मार्च 2008 को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और एमनेस्टी इंटरनेशनल के अनुरोध पर इस डे को सेलिब्रेट किया गया था। अच्छा, यहाँ से कैसे क्वेश्चन बनेंगे देखो। सबसे पहला क्वेश्चन ये बन जाएगा कि साइबर सेंसरशिप के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो आप बोलेंगे 12 मार्च 2023 को। कौन पहली बार कब मनाया गया था? 2008 में मनाया गया था। सेकंड क्वेश्चन बन गया। थर्ड क्वेश्चन क्या बन गया कि किसके द्वारा मनाया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और एमनेस्टी इंटरनेशनल के अनुरोध पर मनाया जाता है। और इस दिन कौन से पुरस्कार दिए जाते हैं? तो नेटिजन पुरस्कार दिए जाते हैं। यानी मेरे कहने का मतलब ये है, ये है कि एक स्लाइड में आप देख रहे हैं कि 3 से लेकर 4 से लेकर 5 तक के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएँगे। अब हम बात करेंगे मॉरिशस के राष्ट्रीय दिवस के बारे में, जो हर साल 12 मार्च को मनाया जाता है। तो इस बार भी 12 मार्च को मॉरिशस का राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा। स्वत-, अपनी स्वतंत्रता और गणतंत्र दिवस को सेलिब्रेट करने के लिए मॉरिशस ये दिन मनाता है। और आपको बता दें कि 1968 में सबसे पहले अंग्रेजों से मॉरिशस को छुटकारा मिला था, यानी स्वतंत्रता मिली थी, और पहली बार 1992 में यह गणतंत्र राज्य बना था।
मॉरिशस को, के बारे में अगर हम जानकारी लें, उसके भौगोलिक स्थिति के बारे में जानकारी लें, तो हिंद महासागर में स्थित है और पूरी तरीके से हिंदू राष्ट्र है, ठीक है ना। और इसने 1992 से नियमित तौर पर यहाँ पर एक लोकतांत्रिक राज्य बन गया था और नियमित रूप से यहाँ पर चुनाव की प्रक्रिया होती है। अब इस स्लाइड में भी क्वेश्चन हम देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चन हमारे बन रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यही बन जाता है कि मॉरिशस का राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, कब स्वतंत्रता मिली थी और इसकी भौगोलिक स्थिति के बारे में एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं, यहाँ से बन सकते हैं, जैसे कि हिंद महासागर में स्थित है, हिंदू राष्ट्र है, इस तरीके के क्वेश्चन आप देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे एच यू एल के बारे में, जिसके सीईओ नियुक्त हुए हैं रोहित जावा। मतलब इनको अभी नॉमिनेट किया गया है और ये जो है किसकी जगह लेंगे, तो ये संजीव मेहता की जगह लेंगे, जिनका जो कार्यकाल है वो 30 मार्च को समाप्त हो रहा है। और जो रोहित जावा है, इनका कार्यकाल या इनकी नियुक्ति 27 जून 2023 से शुरू होगी। और आपको बता दें कि रोहित जावा लंदन स्थित वर्तमान चीफ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन में यूनिलीवर साउथ एशिया के अध्यक्ष के पद को भी संभालेंगे। अगर हम हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के बारे में बात करें तो आप, आपको बता दें कि ये इंग्लैंड की कंपनी है, सबसे पहली बात। दूसरी चीज, इसका जो मुख्यालय है वो इंग्लैंड के लंदन में है, है ना। और भारत में जो इसकी स्थापना हुई थी वो 17 अक्टूबर 1933 को हुई थी और इसका भारत में मुख्यालय कहाँ पर है, तो मुंबई में है। अब यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि एच यू एल का फुल फॉर्म क्या है। दूसरी, दूसरा क्वेश्चन बनता है कि जो सीईओ है वो कौन नियुक्त किए गए हैं, तो रोहित जावा नियुक्त किए गए हैं। किसकी जगह लेंगे ये, तो संजीव मेहता की जगह लेंगे, ठीक है। और भारत में इसका मुख्यालय कहाँ है और इंग्लैंड में या यूरोप में इसका मुख्यालय कहाँ है, ये क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक्सिस म्यूचुअल फंड के बारे में, जिसके एमडी और सीईओ के रूप में किसको नियुक्त किया गया है, नामित किया गया है, तो वो है बी गोप कुमार, है ना। तो बी गोप कुमार जो है अब एक्सिस म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ होंगे। और ये किसकी जगह लेंगे, तो ये चंद्रेश निगम की जगह लेंगे। तो यहाँ से भी दो क्वेश्चन बनता है कि एक्सिस म्यूचुअल फंड के एमडी और सीई के रूप में किसको मान्यता मिली है, किसको नामित किया गया है, तो बी गोप कुमार को नामित किया गया है और ये किसकी जगह लेंगे। दो क्वेश्चन बन गए हमारे यहाँ से। नेक्स्ट बात करेंगे हम ब्रिटिश वास्तुकार डेविड चिपरफील्ड के बारे में, जिनको 2023 का प्रित्जकर पुरस्कार दिया गया है। यानी 2023 का प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार ब्रिटिश वास्तुकार हैं डेविड चिपरफील्ड, इनको दिया गया है। और स्पेशली जो ये पुरस्कार है, ये शहरी योजनाकार और वास्तुकार के फ़ील्ड में दिया दिया गया है इनको। और आपको बता दें कि ये 52 नंबर के विजेता हैं। यानी इसके पहले 51 नंबर 51 लोगों को ये पुरस्कार मिल चुका है और 52 नंबर के ये विजेता रहे हैं। 2022 में किसको मिला था? तो फ्रांसिस केरे को मिला था, जो जर्मनी से बिलोंग करते हैं। और 2021 में एनी लैक्टन और जीन फिलिप वासल को संयुक्त रूप से मिला था, जो फ्रांस से बिलोंग करते हैं 2021 में, है ना? और ये जो प्रित्जकर पुरस्कार समारोह है, ये किस नंबर का प्रित्जकर पुरस्कार समारोह था? तो 45 नंबर का प्रित्जकर पुरस्कार समारोह था, जिसको ग्रीस के एथेंस में आयोजित किया गया था। मई 2023 में आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ से क्या क्वेश्चन बनता है? देखो, यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन बनेंगे हमारे आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से। फ़र्स्ट क्वेश्चन तो यही बन गया कि 2023 का जो प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार है वो किसको दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन बनता है कि किस फ़ील्ड में दिया जाता है। इसकी जो स्थापना है वो कब करी गई थी? तो 1979 में करी गई थी। जो आ, हमारे जो सर डेविड चिपरफील्ड हैं वो किस नंबर के विजेता बने हैं और ये कौन से नंबर का प्रित्जकर पुरस्कार समारोह है? तो 45 नंबर का है और कहाँ पर आयोजित होगा, है ना? तो इस तरीके से पाँच से छह क्वेश्चन हमारे स्लाइड से बन गए। इसके बाद और जानकारी ले लेते हैं कि आर्किटेक्चर के फ़ील्ड में सर्वोच्च अंतर्राष्ट्रीय सम्मान है ये, हमको पता होना चाहिए। और इसकी स्थापना 1979 में जे ए प्रित्जकर के द्वारा की गई थी और इसको जो है इसीलिए प्रित्जकर परिवार के द्वारा ही वित्त पोषित किया जाता है और जो हयात फाउंडेशन है वो प्रायोजित करता है, यानी हयात फाउंडेशन ही पूरे इस पुरस्कार की जो प्रक्रिया है उसको ऑर्गेनाइज करता है। तो यहाँ से हयात फाउंडेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई और इसको फाइनेंशियली कौन मदद करता है, ये क्वेश्चन बन गया। भारत के संदर्भ में अब हम देखेंगे, देखिए कोई भी पुरस्कार होता है तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि विश्व में किसी को भी मिले तो हमें भारत के परिप्रेक्ष्य में भी उसका अध्ययन करना पड़ेगा कि भारत के परिप्रेक्ष्य में या भारत के किसी व्यक्ति को, संस्था को वो पुरस्कार कब और किस समय मिला था। तो आपको बता दें कि ये ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है बालकृष्ण दोषी जी की, जिनको 2018 में प्रसिद्ध भारतीय वास्तुकार पुरस्कार मिला था। और स्पेशली किस लिए मिला था इनको? इन्होंने आईआईएम बैंगलोर, आईआईएम लखनऊ जैसे कई शैक्षणिक संस्थानों को बनाया था और साथ में ही कम लागत के आवास परियोजनाओं को बनाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है।
अब हम नेक्स्ट बात करेंगे यूक्रेनी राइट्स ग्रुप है, जिसका नाम है ट्रुथ हाउंडर्स। उसको नॉर्वेजियन पुरस्कार, जिसका नाम है सखारोव फ्रीडम, इस अवार्ड अवार्ड को, इस पुरस्कार को दिया गया है 9 मार्च को। अच्छा यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन ट्रुथ हाउंडर्स को स्पेशली युद्ध अपराधों का दस्तावेजीकरण के लिए ये पुरस्कार दिया गया है, सखारोव सखारोव फ्रीडम अवार्ड। ठीक है, और आपको बता दें कि जो नॉर्वेजियन हेलसिंकी समिति है, उसने जो है आंद्रेई सखारोव के समर्थन से सखारोव फ्रीडम अवार्ड की स्थापना 1980 में करी थी। ट्रुथ हाउंडर्स क्या है? तो ट्रुथ हाउंडर्स स्पेशली यूक्रेन का एक मानवाधिकार एक समूह है, जो स्पेशली तब बना था जब यूक्रेन के जो राष्ट्रपति थे विक्टर यानुकोविच, वो रूस के समर्थक थे। तो उनको हटाने के लिए एक क्रांति चलाई गई थी, एक क्रांति को अपनाया गया था जिसका नाम था मैदान क्रांति। तो इस क्रांति के दौरान ही ट्रुथ हाउंडर्स नामक एक संस्था यूक्रेनी अधिकार समूह के रूप में निकलकर सामने आया। तो स्पेशली जो पूर्व सोवियत क्षेत्र के जो मानवाधिकार रक्षक हैं, उनको नियमित रूप से सम्मानित करने के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अब इस स्लाइड से हमारे तीन क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही हो जाता है कि जो सखारोव फ्रीडम अवार्ड है, पुरस्कार है, वो किसे दिया गया है है ना? तो हम बोलेंगे कि यूक्रेनी राइट्स ग्रुप है, ट्रूथ हाउंडर्स, उसको दिया गया है। किसके द्वारा ये जो पुरस्कार है, किसके द्वारा प्रदान किया जाता है या इसको किसने बनाया है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1980 में स्थापना की गई थी। और एक समिति है नॉर्वेजियन हेलसिंकी समिति, और साथ में ही जो आंद्रेई सखारोव थे उनके समर्थन में ये जो अवार्ड है इसकी स्थापना की गई थी सखारोव फ्रीडम अवार्ड की 1980 में। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन हमारे बनते हैं। अब हम बात करेंगे कोलंबिया के बारे में, जहाँ पर 25 सालों के बाद में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा शुरू करी गई है। और आपको बता दें कि कोलंबिया में एक नियम है कि वहाँ का जो पुरुष है उसकी जब उम्र 18 साल से और 24 साल के बीच में उसको अनिवार्य रूप से सैन्य सेवा देनी पड़ती है। और हमने देखा कि फरवरी का जो महीना था उसमें कोलंबिया की सेना में बारह महिलाओं को शामिल किया गया है। तो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कोलंबिया के लिए। अगर हम कोलंबियाई सेना का संगठन देखते हैं तो यहाँ के जो सेना का संगठन है उसमें लगभग दो लाख सैनिक हैं और जिसमें महिलाओं का जो परसेंटेज है वो कितना है, तो वन परसेंट महिलाएँ शामिल हैं इसमें, है ना। और साथ में आपको बता दें कि यहाँ पर अनिवार्य रूप से 12 महीने में पचास हजार पुरुषों का ऐसा मसौदा तैयार किया जाता है जो सेना में शामिल हो सके। तो इस इस वाली स्लाइड से हमारे दो क्वेश्चन बनते हैं सबसे इंपॉर्टेंट कि कोलंबिया में ऐसा कौन सा देश है जहाँ पहली बार महिलाओं को सैन्य सेवा में शामिल किया गया, या कोलंबिया में कौन सी सैन्य सेवा में किसे शामिल किया गया है और कितने वर्षों बाद शामिल किया गया है है ना? या वो कौन सा देश है, एक क्वेश्चन और बनता है कि वो कौन सा देश है जहाँ पर 18 से 24 वर्ष के जो पुरुष हैं उनको अनिवार्य रूप से सैन्य सेवा देनी पड़ती है। तो हमारे तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पर बन गए। अब हम थोड़ी सी बात कोलंबिया के बारे में कर लेते हैं। कोलंबिया की भौगोलिक स्थिति जब हम देखेंगे तो जो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है वहाँ पर हमें कोलंबिया उत्तर पश्चिम में स्थित देश के रूप में मिल जाएगा। और इसका जो उत्तरी क्षेत्र है वो करेबियन करेबियन सागर है यहाँ पर, ठीक है। ये आप पनामा देखेंगे, यहाँ पर आपको प्रशांत महासागर दिखेगा, यहाँ पर आपको इक्वेडोर और पेरू दिखेगा और यहाँ पर आपको वेनेजुएला और ब्राजील दिखेगा। तो ये भौगोलिक स्थिति है, ठीक है। इसका जो आधिकारिक नाम है वो क्या है? कोलंबिया गणराज्य है। सरकार का रूप यहाँ पर गणतंत्र है। राजधानी बोगोटा है और इस जो आधिकारिक लैंग्वेज यूज की जाती है वो स्पेनिश है। मुद्रा पेसो है। राष्ट्रपति यहाँ के कौन है? तो गुस्तावो फ्रांसिस्को पेट्रो है। क्षेत्रफल यहाँ का देख सकते हैं आप। और प्रमुख पर्वत श्रृंखला क्या है? तो Andes, Sierra Nevada de Santa Marta यहाँ पर है। और प्रमुख नदियाँ यहाँ की मैगडालेना, कॉका और अट्राटो सिनो है। अब हम बात करेंगे सिक्स ड्रोनियर विमान के बारे में जिसको खरीदा जा रहा है रक्षा मंत्रालय की की तरफ से एच ए एल के साथ अनुबंध कर लिया गया है। एच ए एल मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो रक्षा मंत्रालय खरीद रही है इससे भारतीय वायुसेना के लिए छह सौ सड़सठ करोड़ रुपए की लागत में। और स्पेशली इस विमान का प्रयोग जो दूर दराज के इलाके हैं, पहाड़ हैं, द्वीप हैं, छोटे रास्ते हैं, उन तक पहुँचने के लिए किया जाएगा। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे सिक्स ड्रोनियर विमान खरीदने के लिए जो रक्षा मंत्रालय ने एच एल के साथ समझौता किया है। तो ड्रोनियर का फुल फॉर्म क्या है? तो ड्रोनियर है ड्रोनियर 228 विमान, जो वायुसेना के बहुत सारी आवश्यकताओं को पूरा करेगा, जैसे कि द्वीपों पर, पहाड़ों पर छोटी दूरी को तय करने में हल्का परिवहन के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और साथ ही समुद्री निगरानी को भी कई गुना ये बढ़ा देगा, है ना। और इसके साथ साथ मैंने कुछ दिन पहले ही आपको पढ़ाया था कि रक्षा मंत्रालय ने एच ए एल के साथ समझौता किया है सत्तर H T T forty basic trainer विमानों के लिए एक अनुबंध किया गया है। और कितने रुपए का था वो? तो छह हजार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए का अनुबंध किया गया था, है ना। और ये कहा गया था कि छह साल की अवधि में भारतीय वायुसेना को जो एच ए एल है वो H T T forty basic trainer विमान प्रोवाइड करवाएगी। अगर एच टी टी फोर्टी का फुल फॉर्म देखते हैं तो वो क्या है? तो हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर फोर्टी, ठीक है ना। इसकी आपूर्ति की जाएगी एच ए एल के द्वारा भारतीय सेना को। अच्छा यहाँ से जो हमारे क्वेश्चन बनते हैं वो देख लेते हैं, कितने सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि रक्षा मंत्रालय ने एचएएल के साथ हाल ही में कौन सा समझौता किया है? तो सिक्स ड्रोनियर विमान खरीदने के लिए। ड्रोनियर का पूरा नाम क्या है? तो टू टू एट विमान है। कितने का है? कितने रुपए का समझौता है? ये एक आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि किस लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इसके बाद यहाँ से ये क्वेश्चन भी बनेगा कि एच टी टी फोर्टी क्या है है ना? और उसका, उस, उसका जो अनुबंध किया गया था एच ए एल के साथ में, वो कितने करोड़ रुपए का था। नेक्स्ट हम बात करेंगे पीएनबी और केंद्रीय भंडार निगम सीडब्ल्यूसी के बारे में। देखिए पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक और केंद्रीय भंडार निगम यानी कि सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन, इन्होंने मिलकर किसानों के वित्त पोषण के लिए, फाइनेंशियली किसानों को स्ट्रांग बनाने के लिए, सुविधा प्रदान करने के लिए एक एमओयू किया है और उस पर हस्ताक्षर करा है। ठीक है, 9 मार्च 2023 को तेईस को हस्ताक्षर किए गए हैं। और किस लिए किए गए हैं? तो देखिए, जो गोदामों में जो भी सामान, जो भी उत्पाद, जो भी कृषि उत्पाद या अनाज रखा जाता है, उस गिरवी रखे हुए उत्पाद के बदले, कृषि उत्पाद के बदले किसानों, प्रोसेसरों और जो व्यापारी हैं उनको आसानी से वित्त उपलब्ध कराना ही इस एमओयू का जो है मोटिव है, है ना। और केंद्रीय भंडार निगम क्या है? तो इस केंद्रीय भंडार निगम यानी कि सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन की जो स्थापना है वो 9 मार्च 1957 को करी गई थी। स्पेशली पर्यावरण के अनुकूल तरीके से विश्वसनीय, लागत प्रभावी, मूल्य वर्धित, एकीकृत भंडारण और रसद सेवाएँ प्रदान करने के उद्देश्य से। पंजाब नेशनल बैंक के बारे में बात कर लेते हैं। तो पंजाब नेशनल बैंक जो है, आपको बता दें कि भारत का तीसरा सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है, पहली बात। इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में मिलेगा आपको। इसके जो इस समय एमडी और सीईओ हैं वो कौन है? तो अतुल कुमार गोयल हैं। और इसकी जो टैगलाइन है वो क्या है? तो the name you can bank upon, है ना। और अब इसकी स्थापना के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना 1894 में दयाल सिंह मजीठिया व लाला लाजपत राय के द्वारा करी गई थी, है ना। और इसकी यूके में एक बैंकिंग सहायक कंपनी है और साथ ही दुबई, काबुल, कॉबलून और हांगकांग में भी इसकी शाखाएँ हमको देखने को मिल जाएँगी। अब इस स्लाइड में हम देखते हैं कितने क्वेश्चन आ गए। सबसे पहले पहला क्वेश्चन ये बनता है कि किसानों के वित्त पोषण के लिए किन दो संस्था, किस बैंक ने किस संस्था के साथ में समझौता करा है? तो आंसर क्या आ जाएगा? केंद्रीय भंडारण है ना? और किस, मान लीजिए पूछा जा सकता है कि केंद्रीय भंडारण निगम ने किस बैंक के साथ समझौता करा है किसानों के वित्त पोषण के लिए, तो आंसर आ जाएगा पीएनबी, है ना? अब यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक के बारे में पूछा जा सकता है, सीईओ कौन है पूछा जा सकता है, और इसकी जो टैगलाइन है वो क्या है ये भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक स्लाइड में छह से सात क्वेश्चन हमें देखने को मिल गए। अच्छा, अब हम बात करेंगे महाराष्ट्र के नागपुर के बारे में, जहाँ की पुलिस और नागपुर नगर निगम का जो समाज कल्याण विभाग है वो संयुक्त रूप से एक इनिशिएटिव चला रहा है जिसका नाम है भिखारी मुक्त शहर। इसके लिए एक अधिसूचना जारी जारी करी गई है जिस किसके अंतर्गत, तो 144 सीआरपीसी के अंतर्गत, जिसके द्वारा क्या किया जाएगा, तो जो लोग बेघर हैं, जो लोग भिखारी हैं, उनको ठहराने के लिए पुलिस अभियान चला रही है। और साथ ही जो नागपुर नगर निगम है उनके स्वामित्व में जो आश्रय है, जहाँ पर रहने की जगह है, वहाँ पर ऐसे लोगों को, बेघर लोगों को, भिखारी लोगों को रखा जाएगा। तो आप मैप में भी देख सकते हैं नागपुर की स्थिति। अच्छा, ये जो आप मैप देख रहे हैं ये महाराष्ट्र का है और यहाँ पर हमें नागपुर देखने को मिलेगा। साथ में ही महाराष्ट्र राज्य के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1 मई 1960 को हुई थी। इसके जिले 36 है, राजभाषा यहाँ की मराठी है, राजधानी मुंबई है। राज्यपाल, राज्यपाल इंपॉर्टेंट है, जरूर याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री तो रमेश बैस और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। लोकसभा में यहाँ से 48 सीटें जाती हैं और राज्यसभा में 19 सीटें यहाँ से जाती हैं। विधायिका यहाँ की द्विसदनीय है, विधान विधानसभा में यहाँ के 268 सीटें हैं और परिषद में यानी विधान परिषद में 78 सीटें यहाँ पर देखने को मिलेंगी और साक्षरता दर यहाँ पर 82.91 परसेंट है। तो इस वाली स्लाइड से दो क्वेश्चन हमारे सामने ही आ गए कि भिखारी मुक्त शहर किस राज्य के का इनिशिएटिव है या किस राज्य के जिले, किस जिले का इनिशिएटिव है, किस शहर का इनिशिएटिव है, पूछा जा सकता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है थॉमस ए संगमा के बारे में। हम सबको पता है कि अभी मेघालय में विधानसभा के चुनाव हुए थे, तो मेघालय का जो ग्यारहवीं विधानसभा है तो उसके जो अध्यक्ष चुने गए हैं वो थॉमस ए संगमा को चुना गया है और 10 मार्च 2023 को उन्होंने जो है शपथ ले ली है। और आपको बता दें कि जो पी थॉमस ए संगमा है वो नेशनल पीपल्स पार्टी से रिलेट करते हैं और साथ ही ये ये किसकी जगह लेंगे, तो ये जगह लेंगे मेतबाह लिंग दोह के। थॉमस ए संगमा के बारे में अगर हम बात करें तो जो मेघालय का विधानसभा क्षेत्र है जिसका नाम है उत्तर तुरा, वहां से ये बिलोंग करते हैं। और साथ में ही 2008 से 2014 के बीच में भारत की संसद का जो उच्च सदन है यानी राज्यसभा के लिए भी इनको चुना गया था। कॉर्नॉड कोंग कोंगकल संगमा के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, कर कौर कॉनरॉड कोंगकल संगमा पूर्व लोकसभा अध्यक्ष थे पीए संगमा। हम हम जानते हैं पीए संगमा के बारे में, तो उनके बेटे हैं और साथ ही जो मेघालय राज्य है वहां पर वर्तमान में राज्य के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, और साथ में आपको बता दें कि 7 मार्च 2023 को दूसरी बार इन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। सबसे पहली, पहला क्वेश्चन बनता है कि किस नंबर का विधानसभा चुनाव था, तो ग्यारहवीं विधानसभा का चुनाव था। अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? थॉमस ए संगमा चुने गए हैं। इन्होंने किसकी जगह ली है, किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, इनका जो संसदीय क्षेत्र है, विधानसभा क्षेत्र है, वो क्या है, है ना। और साथ में ही कॉनराड कोंगला संगमा के बारे में पूछा जा सकता है कि कौन से नंबर की मुख्यमंत्री बनी है और साथ में ही आ, कब इन्होंने शपथ ली है। तो आप देख सकते हैं कि छह से सात क्वेश्चन हमारे इस स्लाइड में बन गए। देखिए, महाराष्ट्र की जो गवर्नमेंट है उसने जो अभी हमने 8 मार्च को वुमेन्स डे सेलिब्रेट किया, तो उसी अवसर पर मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने विधानसभा में बताया कि महाराष्ट्र की जो गवर्नमेंट है वो महिलाओं को अधिक अवसर देने के लिए, उनको स्वावलंबी बनाने के लिए और साथ में ही लिंग असमानता को दूर करने के लिए चौथी महिला नीति पेश करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे हम जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर का जो डोडा जिला है वहां पर 9 मार्च को क्या हुआ, तो 9 मार्च को 100 फुट ऊंचा तिरंगा फहराया गया है। और पहली बार ये दूसरी बार ऐसा किया गया है। पहली बार जम्मू कश्मीर का जो किश्तवाड़ शहर था वहां पर भी 100 फुट ऊंचा तिरंगा झंडा फहराया गया था जुलाई 2022 में, और 2023 में 9 मार्च को ऐसा किया गया है। स्पेशली जो चिनाब क्षेत्र है वहां पे जो हमारे भारतीय सैनिक हैं उनको याद करने के लिए, उनके बलिदान को याद करने के लिए ऐसा किया गया है। तो यहाँ से हमारे दो क्वेश्चन बनेंगे। जम्मू कश्मीर में पर्वतीय डोडा जिला है, वहां पर 100 फुट ऊंचाई का राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया 9 मार्च को। दो क्वेश्चन यहाँ से बना। तीसरा क्वेश्चन हमारा बनेगा कि जुलाई 2022 में किस किस शहर से इतना ऊंचा यानी 100 फुट ऊंचा जो फुट की ऊंचाई पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया था। अब हम बात करेंगे एक पुस्तक के बारे में, एक बुक के बारे में जिसको लिखी है के एम चंद्रशेखर जी ने, और इस बुक का नाम क्या है, as good as my word. ठीक है, इस बुक को लिखा है इन्होंने और ये कौन थे, तो ये है कैबिनेट सचिव के रूप में इन्होंने काम किया है 2007 से 2011 के बीच में, जब भारत में यूपीए की गवर्नमेंट थी। तो यूपीए के युग के दौरान जो भारतीय राजनीति थी, नौकरशाही थी, उसके बारे में इस बुक में बहुत सारी जानकारी मिलती है। के एम चंद्रशेखर जी की ये as good as my word ये क्या है? ये एक आत्मकथा है, जिसमें उन्होंने यूपीए प्रशासन के जो सबसे कठिन समय रहे हैं, जैसे कि 2008 का की जो महान मंदी रही है 2009 में तेल कर्मियों की हड़ताल थी, छब्बीस ग्यारह पर में जो मुंबई पर हमला हुआ था साथ साथ जो घोटाले हुए थे, भ्रष्टाचार के जो आरोप लग रहे थे, उन सभी को ध्यान में रखते हुए इस बुक को लिखा है as good as my word. तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि कितने सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि आपको बुक का नाम दे दिया जाएगा, ऑथर का नाम पूछा जाएगा, ऑथर का नाम दे दिया जाएगा, बुक का नाम पूछा जाएगा। अब जो के एम चंद्रशेखर है किस किस चीज से, किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, कैबिनेट सचिव थे, ये क्वेश्चन आ सकता है 2007 से 11 के बीच में, और किस गवर्नमेंट के समय थे, तो यूपीए गवर्नमेंट की तरफ से थे। तो यानी पाँच से छह क्वेश्चन हमारे यहाँ बन गए। अब हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के बारे में, जिसकी राजधानी है भोपाल। तो भोपाल में ही भोपाल हाट में एक आयोजन हो रहा है जिसका नाम है दिव्य कला मेला, और स्पेशली दिव्यांगजन अधिकारिता विभाग के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। 12 से 21 मार्च को आयोजित होगा ये 2023 में। और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल हैं मंगू भाई पटेल, ये इस दिव्य कला मेले का उद्घाटन करेंगे। और इसका जो उद्देश्य है क्या है, तो देश भर के जो दिव्यांग है, उद्यमी है, कार, कारीगर है, वो अपने उत्पादों को, अपने शिल्प कौशल को यहाँ पर प्रदर्शित करेंगे। और साथ ही 21 राज्य और जो यूटीज हैं उनके लगभग 150 दिव्यांग कारीगर, कलाकार और उद्यमी अपने उत्पाद और कौशल का इस मेले में प्रदर्शन करेंगे। और साथ ही इस आ, मेले में लोकल के लिए मुखर, लोकल के लिए मुखर इस टैगलाइन के साथ में दिव्यांग शिल्पकारों के द्वारा बनाए गए उत्पादों को देखा और खरीदा जाएगा। दिसंबर 2022 में नई दिल्ली में जो दिव्यांगता अधिकारिता विभाग है उसने विकलांग व्यक्तियों के लिए ऐतिहासिक कर्तव्य पथ पर दिव्य कला मेले का आयोजन करा था। अब इस स्लाइड से देखिए कितने सारे क्वेश्चन हमारे बन जाते हैं। पहला तो दिव्य कला मेला का ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर हो रहा है, किस स्टेट में हो रहा है, किस स्टेट के किस जिले में हो रहा है, कौन सा डिपार्टमेंट कर रहा है, इसका उद्घाटन किसने किया, कब से कब तक चलेगा, है ना, कितने स्टेट के जो लोग थे वो यहाँ पर आए। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि कई सारे छह से सात क्वेश्चन इस स्लाइड में हमारे बन जाते हैं।
अब हम बात करेंगे इसरो की एक रिपोर्ट के बारे में, जिसमें ये कहा गया है कि उत्तराखंड का जो रुद्रप्रयाग है और टिहरी है, वो भूस्खलन सूचकांक में शीर्ष पर है। और आपको बता दें कि एजेंसी ने उन्नीस से लेकर 2022 के बीच में देश के लगभग अस्सी हज़ार से अधिक भूस्खलनों का डेटाबेस तैयार किया है। और कैसे तैयार किया है? तो जो इसरो के उपग्रह हैं, उनके डेटा का प्रयोग करके, है ना? तो जब डेटा का प्रयोग किया गया और लिस्ट बनाई गई तो देखा गया कि सबसे ज़्यादा जो प्रभावित जगह है वो क्या है? तो टिहरी गढ़वाल है और रुद्रप्रयाग है। और साथ ही बता दें कि पिछले 20 वर्षों में भूस्खलन की सबसे अधिक घटनाएँ इसी हिस्से में हमें देखने को मिलती हैं। अच्छा, इसके अलावा इसरो ने ये भी बताया कि जो हम जो हमारा केरल का मलप्पुरम, त्रिशूर, पलक्कड़ और कोझिकोड है, जम्मू कश्मीर का राजौरी और पुंछ है और दक्षिण और पूर्वी सिक्किम देश के सबसे अधिक प्रभावित ज़िले हो सकते हैं, है ना। और इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि एक जिलों को रैंकिंग की गई है, जिसमें से सत्रह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों से जुड़े हुए ज़िले हैं। भारत और भूस्खलन के बारे में अगर हम बात करें तो भारत उन चार देशों में, रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारत उन चार देशों में शामिल है जहाँ भूस्खलन का सबसे अधिक खतरा है। और लगभग जो थर्टीन परसेंट का जो भाग है भारत का, वो भूस्खलन भूस्खलन की चपेट में आ सकता है। और तीसरी सबसे खतरनाक प्राकृतिक आपदा है भूस्खलन, जिसमें व्यक्ति की मौत ज़्यादा तरी, ज़्यादा होती है। तो इस वाले स्लाइड से हमें तीन से चार या उससे भी कहीं अधिक कहूँ तो क्वेश्चन मिल सकते हैं। सबसे पहला कि ये रिपोर्ट किसके द्वारा दी गई है, किसको इसरो के द्वारा दी गई है, कौन सा, कौन सी जगह है या कौन सा जिला है जो सबसे ऊपर है तो उत्तराखंड है, और उत्तराखंड में भी वो कौन सी जगहें हैं जो सबसे ऊपर है तो रुद्रप्रयाग और टिहरी भूस्खलन है। इसके अलावा इसमें जो है उन्नीस से 2022 के बीच में अस्सी हज़ार से कित, कितने अधिक भूस्खलनों का अध्ययन किया गया, डेटाबेस तैयार किया गया है तो अस्सी हज़ार। सत्रह राज्यों का और दो केंद्र शासित प्रदेशों के भूस्खलन से प्रभावित एक जिलों की रैंक दी गई है है ना। तो यहाँ से हम देखते हैं तीन से चार क्वेश्चन हमारे आराम से तैयार हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे विकास की हिंदू दर के बारे में। अब विकास की हिंदू दर क्या है इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे जो रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रहे हैं रघुराम राजन, उनके बारे में। तो उन्होंने देखा कि जो चालू वित्त वर्ष है, जो अभी वित्त वर्ष चल रहा है, उसमें जो पहली तिमाही थी यानी अप्रैल से जून का जो जो टाइम पीरियड था, उसमें जो विकास की दर थी वो 13.2 थी।
दूसरी तिमाही में यानी जुलाई सितंबर में क्या था? 6.3 हो गई, यानी आप देख रहे हैं कि सीधे आधी हो गई। इसके बाद जो तीसरी तिमाही थी, है ना, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, तो ये देखा गया कि 4.4 हो गई सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर। तो इससे उन्होंने रघु, जो पूर्व गवर्नर रघुराम राजन थे, उनका ध्यान केंद्रित हुआ और उन्होंने बोला कि अगर ऐसी ही स्थिति बनी रही तो ये जो दर है वो भारत हिंदू विकास दर के खतरनाक रूप से करीब चला जाएगा। अब ये हिंदू विकास दर क्या है, तो इसमें जैसे हिंदू धर्म की की मान्यता को लेकर ये कहा जाता है, हिंदू शब्द का प्रयोग जो किया गया है, स्पेशली कर्म और भाग्य में विश्वास को लेकर धीमी वृद्धि के साथ जोड़ने के बारे में ये बात कही जाती है, है ना। और आपको बता दें कि विकास की जो हिंदू दर है, स्पेशली जो विकास दर है उसमें जब लगातार जो गति है विकास की वो धीरे बनी रहती है, तब उसको विकास की हिंदू दर कहा जाता है। इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1978 में अर्थशास्त्री राजकृष्ण के द्वारा किया गया उदारीकरण से पहले के युग में, क्योंकि उस समय जब उदारीकरण नहीं था तो उसके पहले का जो टाइम पीरियड था उसमें विकास, आर्थिक विकास की जो दर थी वो काफी ज्यादा कम थी, तो उसको उन्होंने नाम दे दिया विकास की हिंदू दर, ठीक है। और आपको बता दें कि जो अभी के टाइम में जो अर्थशास्त्री हैं वो इस दर को सही नहीं मानते, वो ये कहते हैं कि इसमें किसी धर्म का कोई भी रोल नहीं है, स्पेशली ये जो सरकार की नीतियाँ हैं उसके द्वारा ही विकास की दर डिसाइड होती है। और ये बोला जाता है कि जो तत्कालीन सरकार है उसकी जो संरक्षणवादी और हस्तक्षेपवादी नीति है इसके लिए जिम्मेदार है। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो हमारे पूर्व गवर्नर रघुराम राजन है उन्होंने भी कहा कि इस विकास दर के कम होने का जो रीजन है वो क्या है, तो निजी क्षेत्र के निवेश में कमी आई है, उच्च ब्याज दरों और विकास जो धीमी वैश्विक विकास दर है उसमें जो कमी आई है, इसका सबसे बड़ा कारण है विकास की हिंदू दर का। इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपने सेशन एंजॉय किया होगा। आपके एग्जाम के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन अच्छे होंगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आपके फ्रेंड हैं, तैयारी कर रहे हैं या फिर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहाँ तक इस चैनल को पहुँचाइए। आपने बहुत सारा साथ दिया है और साथ में बहुत सारा प्यार भी दिया है, उन दोनों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। Good day, take care and bye bye.